पूर्मॉर्णिंग स्टुडेंट, प्लास 12 में ओल्लाइन क्लास में आपका स्वागत है, आपको दा गूर्ड वाच जो आपका कंटीनू चैप्टर चलने आए, इसका आजम अंतिक पेज का एक्स्प्लेन बता रहे हैं आपको, ही वाच वाच तवाच दा ओपिस, वह ओपिस की तरफ बढ़ा, ग्लास विंडो अजम वाच पार्टली क्लोज, रोजाना की तरह, शीशे की किड़गी आज भी आदी कुणी हुई थी, ग्नी ऐच वाच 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 ओं दाविए, सौनी की घड़ी मेज पर थी, हाविट ग्लाइट्टर यह किसनी तमक रही थी, इस हाइट बीड गट फास्टर उसकी हिद्रे की धालक ने बढ़ने लगी। इंग्लिश मैन वुड रेटान आफ्टर लंग्ट एंड इस सेष्टा अल्ली बाइफोरो किलोग। अंग्रेड चार बजे अपना भोजन करने के बाद और नींद लेने के बाद लोटेगा। एक अच्छा अबसर या सुनहरा अबसर देर बार नोबडी एराउड चारों तरफ कोई भी नहीं था। यानी एक दो तीर चार पांच छे और साथ मिनट ब्यातीर हो गए। शड़ली शंकू थोड़ अजानक शंकू ने सुचा। सबोज सर्वन सीज में मान लोग किसी ने मुझे देख लिया। एज इन दा पास्ट फ्यू देज जयासा की पिछले कुछ दिनों में। फियर पुज्ड हिम फोर्वाड उसमें बह उच्पन हो गया। लेकिन कोई दिखाई नहीं दिया। प्राउम्टेड अगेन बाई अर्जेंट नेड लेकिन वाट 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 दा रूम। अपनी अती आवसक्ताव के कारण वो कमरे की तरप गया। वन्स अगेन वी लुक्ड आराउन एक बार फिर उसने चारो ओर देखा। नोबडी वाट देयर कोई भी वहां नहीं था। एक शडर पांच थ्रो इज बेन। एक गहरा दर उसकी धर्णियों में फैल गया। और उसका हिद्र जो है वो डूमने लगा। वन सेकंड पांच एक सेकंड बीत गया। वहां बिलकुल भी कोई नहीं था। टैंबलिंग, वहां पूट दावाच इन पोकिट ओफिस ट्रावजर। काथ ते वे उसने घडी को अपने प्रजामी की दिम में रख लिया। वहां बिलकुल दावाच इन प्रजामी की दिम में रख लिया। वह जल्दी से आगे की ओर बड़ा। आप्टर आवाउट टैन स्टेप्स लगबग वीश कदम के बाज। की आफ़ाजा सब्सक्टेए। उसने पीछे देखा। ताव थुने टावजर। उसने पूर्भी बरांदे में वे जल्दी से जाते हुए देखा। ओविएसली, he was going to the timekeeper's office, इस पस लूप से वह timekeeper के दफ्तर के ओर जा रहा था, he must have seen everything, उसने सब कुछ देख लिया होगा, परेख सीवाज एस्टिने, to inform the watchman at the gate, शायद वह gate पर चौगी दार को सूचित करने जा रहा था, ओ गौड, अरे भगवाल, had he bungled, क्या उसने सब को देख लिया, सब कुछ इस्टू लाइक पिलर, पेट्रिफाइड, सब कुछ वहाँ एक मूर्थी की तरह बूत बनकर खड़ा हो गया, दा गौड वाज सेम्ड टू बन इस पोकिट लाइक बर्निंग सिंडर, एक जलते हुए कोईली की तरह धड़ी उसके जेव को जलाती भी मालूम दी, इट सेंड स्पार्ट अलोंग इस नर्फ, इसकी चिंगारी उसकी सिराव में दोड गई, दा गोल वल्ड सीम तू बी इस्पिनिंग एराउंड इन ए ब्लेजिग फार, सारी दुनिया उसके सांग ने एक जलती भी लप्टों की तरह दिखाई देने लगी, फिलेम एकरोस फॉम एवरी पार्टीकल ओप सेंड, पिल्ते कण से लपट उठ दीक रही थी, नो शेड ओप फूलनेश एनिवेयर, कहीं भी ठंडी जगय नहीं थी, एवरीथिंग वाज ओन फायर, बर्नी बर्नी, शंकु आग की तरह था, जलता हुआ, जलता हुआ, ब्रोदर संकु, वाई आर यू स्टेंडिंग रेल लायके पिलर, भाई संकु, तुम यहाँ एक पिलर की तरह क्यों खड़े हुए हो, संकु टाइड विद ए स्टार्ट, एंड सा माजवन स्टेंडिंग लोजवाई, संकु ने जटके से पीछे मुण कर देगा, तो पीछे पास में ही माजवन खड़ा हुआ था, संकु इस्टेंड आउट, संकु ने हकलाते वे कहा, नो रिजन फोर न थे, कोई कारण नहीं है, कुछ नहीं है, गो ओन, माजवन स्टेंड विद ए लाग, एंड वाग द आवे तो इस वर्क, माजवन ने हस्ते हुए कहा और अपने काम पर चला गया, यह मस्ट थैप गोन, और रिपोर्ट थैप, माजवन एवर्ट, एवर्ड वन प्रोबेवली नूँ एवावट इट, उस वह जा चुका होगा और उसने चोजी की रिपोर्ट कर दी होगी, मेरे बगवान, एवर्ड वन संभख्त है, हरे किसके बारे में जान गया होगा, All the 800-odd workers at the factory would surround him noisily, आज कार्थाने के सभी 800 करवचारी उसको तोर करते हुए घेर लेंगे, दे बूड लुक एक हिम इन स्पॉर्ट, वे नफरत की दरश्टी से उसको भूर कर देतेंगे, दे बूड रिमार्क विद डरायजन, वे सभ गंदी-गंदी टिपणिया करेंगे, थैफ, थैफ, थीव, थीव, जैन रिवोड बी टेकिन बिफोर दा वाइट भॉष, चोर-चोर, तब उसको उस अंगरेज के सामने प्रस्टुत किया जाएगा, और रिप्रेमेंगे, और वे उसको गुरा भला कहेगा, हाँ, स्टैनली, यूड लूड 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 देखेगा, संको बूड शॉरली बी दिस्मिज़, संको गो निष्टित रूप से निकाल लिया, जाएगा, यूड लूड लूड वेकी, वा दिस्मिज़ जाएगा, ठीक उसी प्रकार से जिस प्रकार से वेकी को एक पुराना छाता लेने पर नौक्री से निकाल लिया गया था, एक ओल्ड फियर एंटर्ड संकूज हर्ट, विज वाज चौक्ट विद डिप्रेसिंग थोट्स, एक घ्यरा भै उसके हिर्दय में प्रवेश कर गया, जिसने उसके विचारों को तोड़ कर रग दिया था, स्रक्षा कर्मी ताइम कीपर के दफ्तर के प्रवेश द्वार पर इंपजार कर रहा होगा, वो उसको पकड़ लेगा, नहीं, यह तो बड़ा बुरा होगा, यह तो बड़ा बुरा खत्रा है, वो पुट इस बैक इन दा पिलेश, वो उसको उस इस्तान पर वापिस रख देगा, एक इस्पोर्चिंग सिंडर एक गहरा बहर देट वाज बर्निंग हीम, जो उसे जला रहा था, बट दैन, ओ नो, लेकिन तभी, अरे नहीं, यह तो इसे अपने अजले विचार में उसने अपने आप से कहा, बट फाइनली, यह मेंड अप, हिड माइंड, अंत में उसने अपना मन बनाया, यह वाज अट दा ओपिस रूम, वह दफ्तर के कमरे पर गया, दा विंडो इस्टिल रिमेंड, हाप ओबिन, खिड़की अप्पी आजी खुली हुई थी, शंकु लोग अराउंड शंकु ने चारो और देखा, नोबन वाज देर, नोबन एड ओल, कोई भी वहाँ नहीं था, बिल्कुल भी कोई नहीं था, ही तुक दा गोल्ड वाज, प्रिजेंटली, रिवेंबर्ड, ही तुक दा गोल्ड वाज, क्विंगली आउट आउट ओफिज कोकिट, उसने जल्दी से अपनी देख से गणी बार निकाली, उसके हाथ सापेदे की पत्ती की तरह काप रहे थे, ही प्रिजेंटली रिमेंबर्ड ही ओम एंड ही अन्पेट डेव्ट, उसने अपने घर के बारे, वर्तमान घर की परिश्टिती के बारे में, याद किया, और अपने बिना अदा किये हुए कर्जों के बारे में याद किया, What was to be done, क्या किया जाना था, संकु फैल सुफोसियेटिड, संकु ने सास रहित होते हुए महसूस किया, The sound of a foot step behind him, उसके पीछे से एक कदमों की चाप उसे सुनाई दी, Subman was returning, कोई लौट रहा था, He put the watch on the devil, उसने घड़ी को मेज पर रख दिया, And breathlessly walk डबे, और नर्वस होता हुआ आगे बढ़ गया, Thank you, Happy Nice Day, आपका इस chapter complete हो गया, Okay, Good night,